Namaskaar Doston, swagat है आप सबका studywithamc channel पे। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे यहाँ पर मैंने ओपन किया हुआ है जीडीएस का ऑफिशियल नोटिफिकेशन को, और आप लोगों को बता दूं कि ये फ़िलहाल अभी नए भर्ती आए हुए हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जीडीएस के भर्ती को लगातार ये दूसरा शेड्यूल है जुलाई 2023, और इससे पहले भी भर्ती आए हुए थे तो इसमें बहुत से लोगों के सिलेक्शन हुए थे, बहुत से लोगों के सिलेक्शन नहीं हुए थे। सिलेक्शन नहीं होने का क्या कारण था वो सब कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और ये इस नोटिफिकेशन के बारे में भी हम लोग कंप्लीट जानने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखें। यदि आप लोग जीडीएस के फॉर्म को भरना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को यहाँ पर सलाह दूंगा कि आपको भरना चाहिए या फिर नहीं भरना चाहिए। भरना चाहिए तो किनको भरना चाहिए और नहीं भरना चाहिए तो किनको नहीं भरना चाहिए, तो सब कुछ हम लोग विस्तार से वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को आप लोग आखिर तक जरूर देखें ताकि आपके पैसे बर्बाद होने से बच सके। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म जो स्टार्ट है तीन आठ दो हज़ार तेईस से तेईस आठ दो हज़ार तेईस तक इसके लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं। और यदि आपके फॉर्म में कुछ गड़बड़ी हो जाते हैं या फिर कुछ दिक्कत आपने गलत टाइप कर दिया है तो उसे सुधारने के लिए चौबीस आठ दो हज़ार तेईस से छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस तक ऑप्शन दिए जाते हैं कि आप लोग अपने फॉर्म को सुधार सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि स्लैब को भी दिखा दिया गया, मेंशन कर दिया गया किससे कितने सैलरी दिए जाएंगे। तो बीपीएम जो है इन्हें बारह हज़ार से उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये पेमेंट दिए जाएंगे और एबीपीएम यानी कि डाक सेवक इनको दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये तक पेमेंट दिए जाएंगे। तो यहाँ पर ये स्लैब भी दिखाए गए हैं। चलिए अब नीचे चलते हैं और यहाँ पे सभी के काम डिटेल्स दिखाए गए। बीपीएम ब्रांच पोस्ट मास्टर इनके लिए भर्ती है और साथ ही साथ आप लोग देख सकते हैं असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी कि एबीपीएम के लिए भर्ती है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं डाक सेवक इनके लिए भी ये भर्ती है। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग एज लिमिट की। तो एज लिमिट की बात करें तो इसमें मिनिमम जो एज लिमिट है वह अट्ठारह साल है और मैक्सिमम इसमें चालीस साल तक के लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जिन्हें एज में रिलैक्सेशन मिलते हैं उन्हें छूट दिए जाएंगे एज में भी, तो वो अपने कैटेगरी अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं। यानी कि यदि एस सी एस टी इन्हें पाँच साल का अतिरिक्त छूट दिया जाएगा, ओ बी सी को तीन साल, बाकी यहाँ पर पी डब्ल्यू डी दस साल, P W D plus O B C यदि हैं तो तेरह साल और पी डब्ल्यू डी यदि एस सी एस टी हैं तो इन्हें पंद्रह साल के अतिरिक्त आयु में छूट दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से ये नोटिफिकेशन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात हम लोग यहाँ पे करें तो देख सकते हैं सबसे पहले तो आप मैट्रिक पास होना बहुत ज़रूरी है। यदि आप टेंथ पास हैं तभी इसके लिए फॉर्म आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें मेन बात यह है कि ये जो फॉर्म है ये इसमें मेरिट जो तैयार होते हैं इसमें कोई एग्ज़ाम नहीं होता है, ये बिना एग्ज़ाम के इसमें सिलेक्शन होते हैं। तो इसमें दिक्कत ये आती है कि जो टेंथ बिहार बोर्ड से है या फिर स्टेट बोर्ड से है, कोई अदर बोर्ड से है, तो उनके परसेंटेज उतने ज़्यादा नहीं होते हैं। और जो सीबीएसई से हैं उनके परसेंटेज अच्छे होते हैं, नाइन, नाइन्टी पॉइंट नाइन परसेंट तक मार्क्स मैंने देखे हैं सीबीएसई वाले के। तो इस वजह से इसमें ज़्यादातर जो सिलेक्शन होते हैं वो सीबीएसई वाले के ही हो जाते हैं। बाकी जिनके सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं, सेवेंटी परसेंट मार्क्स हैं या फिर सेवेंटी से कम जिनके हैं, उनके इसमें सिलेक्शन होने के बहुत ही कम चांसेस हैं, ज़्यादातर के नहीं होते हैं। जिनके एट्टी प्लस इसमें परसेंटेज हैं उनके इसमें रिजल्ट होने के चांसेस हैं। चाहे कितने भी मेरिट लिस्ट निकल जाए, लिस्ट वन टू थ्री फोर कितने भी लिस्ट निकले, उसमें मिनिमम एट्टी परसेंट वाले के ही मेरिट लिस्ट बनते हैं। यदि आपका इससे कम है तो मैं आप लोगों को सुझाव दूंगा कि आप इस फॉर्म को नहीं भरें, आपके पैसे बिल्कुल बेकार ही जाएंगे। ये सभी कैटेगरी के लिए, ऐसा नहीं कि अब एस सी एस टी हैं तो उनके कम में हो जाएंगे, ऐसा नहीं, क्योंकि एस सी एस टी में भी सी बी एस ई से बहुत से लोग पढ़ते हैं और बाकी general, E W S, O B C इन सब में भी सब में आते हैं सी बी एस ई वाले। तो ज़्यादातर इसमें सिलेक्शन जो है वह सी बी एस ई वाले के ही होते हैं। बाकी स्टेट वाले जितने भी हैं उनके क्योंकि मार्क्स बहुत कम होते हैं, परसेंटेज बहुत कम होते हैं, इस वजह से उन्हें सिलेक्शन लेने में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो एक बात तो इसमें यह है कि आप जहाँ जहाँ पे भी अप्लाई कर रहे हैं वहाँ के लोकल लैंग्वेज की आपके पास जानकारी होनी चाहिए। जहाँ के लोकल लैंग्वेज को आप लोग समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, बोल सकते हैं, उसी क्षेत्र में आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। वहीं अदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो अदर क्वालिफिकेशन में आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज, साइकिलिंग, साइकिल चलाने सभी को आता है, कंप्यूटर के बेसिक नॉलेज भी सभी के पास होते हैं, और लाइवलीहुड यहाँ पे देख सकते हैं, एक्यूरेट मीन्स ऑफ लाइफ, ये भी आप लोग जानते हैं कि आसपास के क्षेत्रीय लैंग्वेज, ये सब जानकारी, जहाँ के फॉर्म भरते हैं उस जगह के बारे में जानकारी, ये सब आपके पास होना चाहिए। क्योंकि डाक का काम होता है सभी के घर घर जाके चिट्ठी पहुँचाने या फिर जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह आते हैं ये सब देखना। तो अब आगे चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी वाइज डिसेबिलिटी जो है ये सब दिखाए गए हैं, कैसे अप्लाई करना है इस फॉर्म को। तो इसको आप लोग देख सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से विजिट करके आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको फाइनल सबमिट करना होगा अपने फॉर्म को। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है वह ऑटोमेटिक सिस्टम द्वारा जनरेट किए जाएंगे मेरिट लिस्ट, इसमें ही शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। ये बिल्कुल मार्क्स बेसिस पे होंगे। अब ये कमांड दिया जाएगा कि जिनके भी एट्टी परसेंट है उन सभी के लिस्ट को निकाला जाए। अब एट्टी वाले में फिर कमांड दिया जाएगा कि नाइन्टी प्लस जिनके हैं उनके लिस्ट निकाले जाए। इस वजह इस तरह से ही मेरिट लिस्ट वन टू थ्री फोर इस तरह से लिस्ट जारी होते हैं। तो ये इसमें सिलेक्शन प्रोसेस है। तो इस तरह से ही सिलेक्शन प्रोसेस की जाएंगे, ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री। इस वजह से आपके पास यदि ज़्यादा परसेंटेज है तभी आप लोग इस फॉर्म को भरें, यदि आपके परसेंटेज कम है तो आप लोग इस फॉर्म को ना भरें क्योंकि आपके नहीं होंगे, ये आप लिख के रख लीजिए। बाकी डिमोटिवेट मैं बिल्कुल भी नहीं करूँगा। आपको मन है तो आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं। मेरा काम है आप लोग को बताना, आपका काम है फॉर्म को भरना या फिर नहीं भरना। तो यदि आपके मन में इससे रिलेटेड कोई सवाल है या कोई सुझाव है तो आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फ़ी क्या लगेंगे। तो एप्लीकेशन फ़ी एक सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। बाकी यदि फीमेल कैंडिडेट हैं, एस सी एस टी हैं, पी डब्ल्यू डी हैं, तो इन सबको कोई भी एप्लीकेशन चार्जेस नहीं देना होगा। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी उम्मीद है कि सब कुछ मैंने इस नोटिफिकेशन के बारे में आप लोगों को बता दिया। यदि अभी भी कोई जानकारी आपको चाहिए इससे रिलेटेड तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।